नमस्कार गुड इवनिंग मनी गुरू में आपका स्वागत है मैं हूँ आपकी होस्ट पलवी आज के कारेक्रूम में हम बात करने वाले हैं लोन्स पर यानि कि लोन्स से जुड़े वे आपके सवालों को शामिल किया जाएगा पाच जाए परसनल लोन की हो या फिर आपके हो होमलोन के लिए अपलाई कर रहा हूँ इस शो में आपके सभी सवालों को अड्रेस करेंगे हमारे आज के कारेक्रूम में हमारे साथ दो खास मान मान चुड़ेंगे फिलाला हमारे साथ अभी शेक दुवेदी हैं बैंक बाजार.com से अभी शेक बहुत स्वागत है आपका का के लावा लोन ट्रांसफर चेक इस पर भी चर्चा होगी जॉइंट लोन अगर आप लेने की सोच रहे हैं क्या ओफर्स हैं इन सभी मुद्धों पर हमारे पाचीत करेंगे तो चलिए कुछ सवाल अब शामिल करते हैं पहला सवाल शक्ती नारायन सापका है लखनाउ से इनो होने शेर किये 31 साल इनक्यूमर है और जो इनकी मासिका है और अबाट 40,500 यह जानना चाहरे हैं आप से कि गवर्मन्न जॉब में है इनको मैक्सिमम कितना लोन मिल सकता है प्रॉपर्टी की कॉस्ट होने बताई करीब 25 लाग यह पच्छस लाग की प्रॉपर्टी वे कितना इनको मार्जन देना होगा और कितना लोन मिल पाएगा देखिए ऐसा होता है कि जब भी होम लोन होता है दो चीजें होती है जिसके बेस पर हम उनकी करते हैं कि मैक्सिमम को कितना लोन मिल सकता है सबसे पहले बात तो यह है कि इनकी जो सैलरी है टिपिकली इसका 40-50 परसेंट तक यह EMI दे सकते हैं तो उस बैसिस पर बैक इनको लोन देती है तो अगर इस केस में अगर मान लिजे कि इन्होंने कोई भी लोन नहीं लिया है भी तक और सारे कोई भी इनकी EMI नहीं जा रही है तो इस केस में अगर इनका 40,000 का अगर इनका महमतली अगर यह 20 साल का लोन ले तो तकरीबन इनको अप्टू 20 लाक्स तत मिल सकता है तो एक तो वो ख्रैटिरिय होता है दूसर क्रैटिरिय क्या होता है कि यह जो भी प्रपर्टी ले रहे हैं उसकी कॉस्ट क्या है एंड अगर आप देखो जो भी कॉस्ट है उसकी 82 90% के बीच मिलती है अगर आप मोर दें 20 लाक्स है तो वह आपको 80 परसेंट ही मिलेगा जो इसका है तो अगर आपने बताए की 25 लाक्स है तो डेफिनेटिल बीशाए 25 लाक्स इनको मिलेगा वो लोन तो इन दोनाव कॉमिनेशन म maximum eligibility calculate की जाएगी पंकर्च जैसे इनोंने बताया इनकी age है 31 और साथी सरकारी नौकर में यह भी एक फैक्टर हो सकता है क्योंकि इनकी profile को देखते वे सब्सक्राइब कितना ब्याज इनको देना होगा अगर 20 सार के लिए लोन ले रहे हैं तो अभी 75 लाग के अगर नीचे लोन लेते हैं तो 10.15 रेट है इसमीइ का तो बैटर है वो अगर उनका खाता है तो बैटर है में जाना और यह वो ट्रेंड सेटर रहे इस होम लोन तो एस बी आई ही आज की डेट में देखा जाएगा तो अच्छा रहेगा और पर लेक 1000 के करीब यह मानना चाहिए और दूसरी बात यह भी जाननी अगर स्कोर अच्छा है तो लोन लेने में बहुत ही अच्छी आसानी रहेगी तो चले आप फिलाल लून के लिए जैसे आप अप्लाइ करना चाहरे है लगबग 20 लाग तक का लून आपको मिल पाएगा आपकी प्रोफाइल को देखते हैं हमार साथ एक और दाष्रक हैं पूर्णाइन परसंदीप है बैंगलुम से नमस्कार संदीप पुच्छे क्या सवाल है जी अग्म, है क्या सवाल है और मुझे वनियर हो गया है आपकी पे करते हुए तो मैं कम करना चाहता हूं कोई खास वज़ा है संधीप आप लोन ट्रांसफर करना चाहरे हैं आपने किसी बैंक से बात करी है इसे कम में आपको मिल रहा हूं 16.25 से कि अपने करी कि मैं एक आपके अपने आप ने किसी अपने बारे में थोड़ा सब बजा पाएंगे आपकी आय कितनी है लग बग साला ना मैंडू मेरा 6,001,001 एज संधीप अपके उमर कितनी है संधीप अपकी अमर कितनी है एज 30 एर मनम काधि लेंगे बहुत हैं वहाई डिख़ो तो अगलेषी से बोले हैं अगर आखने लेंगे लेकिन इसमें काध चाहिए कि यह do नहीं देते हैं, वो डिपेंड अगे ने करे रहा है कि आपकी प्रफाइल क्या है, जैसे for example, HDFC Bank अभी आप देखो तो परस्नलों में रीडर बाई फार, वो सबसे बड़े परस्नलों देने वाले इंटिटी हैं अभी इंडिया में, और वो काफी मिलता है कि आपको 13.5-14% में मिलता है, उसके बादा इनकी job stability कितनी रही है, तो यह साथ 3-4 से मिलाके rate of interest consider होता है, तो definitely जो HDFC Bank आप देखो तो काफी competitive है, तो अगर आप ICICIA में या फिर Standard Chartered में या फिर City Bank में जो equally competitive है, अगर आप जाओ, तो आपको definitely you know, एक option मिलता है, लेकिन मैं कहाँगा, कहुँगा कि जरूई ने कि इनको वो कम हो ही जाए, क्योंकि अगर, again, personal loan काफी होता है, तो दूसरे banks भी assess करेंगे कि इनकी profile क्या है, उस profile के base वो देखेंगे कि कि इनको loan दे सकते हैं, लेकिन definitely इनको try करना चाहिए, पंकर, जैसे की अभिशेक ने भी add किया, आप से भी मैं जानना चाहरे हूँ, काफी सारे charges involved होते हैं, personal loan के अगर बात करें, home loan transfer कही बार हम चोपर चर्चा करते हैं, यहाँ बात personal loan की हो रही है, कुछ इसमें charges भी होंगे, और फिर नए bank में जाएं apply करेंगे, पहले तो कितने options इनके पास कौन-कौन से banks है, जैसे अभिशेक ने बोला ऐसे से banks है, इनको ने add देखा था और वहाँ पर कुछ एक इनको कम ब्याज पर मिलेगा, लेकिन कम ब्याज पर तो मिल रहा है, पर साथी transfer करने में waiting period होता है, हर एक bank का अपना अपना limit होता है, 6 मेने से 12 मेना, और अगर आप payment करना भी चाहो, तो 4-5 टका आपको penalty लगती है, और दूसरी bank में अगर shift करवाते हो, तो 2-6 टका आपको processing fees लगती है, दुबारा loan लेने के लिए, तो 7 टके का cost मान करके चलिए, तो अगर जो 4-4 लाग की अगर loan भी बाकी है, तो 28,000 रुबे का upfront खर्चा है उनको, मेरी राए तो इनको यही रहेंगी कि वो बहुत high interest पे कर रहे हैं, और हो सके, तो existing investment से पूरा loan खतम करने की कोशिस पहले करें, ना कि transfer करने की. जी, तो कुछ बात होगा संदीब, आपको खास ख्याल रखना होगा, processing fees जैसे बताया है, हमारे expert ने, पंकर्च ने, कि आपको overall जो cost पढ़ेगी, सिर्फ transfer करने की cost काफी आपको पढ़ जाएगी, 28,500 के असपास, काफी सारी चीज़ों का ध्यान रखना होगा, साथि अगर आप transfer कर भी रहे हैं, तो आप एक बार ब्यास ज़रूर चेक करें, और आपको कितनी cost पढ़ेगी इस transfer में, वो ज़रूर आप चेक कर सकते हैं, फिलार मासाथ मनोच फूपाल से फोन लाइन पहे हैं, नमशकार मनोची, पूछे क्या सवाल है, मैं अच्छी मैं अच्छी मैं आप साथ लोन लेने का construction ही है? हाँ, जी, हाँ, जी. उके, उसको फिर आगे rent out करना चाहरे, किस चीज का construction, घर बनाना चाहरे हैं, या कमर्शल यूज के लिए? ने, घर, घर. काफी सारी चीजे इसमें देखने वाली हैं, अब शेक पहले आपसे मैं जाना चाहूंगी, प्लॉट पर एक तो काफी बैंक्स के rules, norms जो हैं तोड़े strict रहते हैं, और आम अगर home loan के लिए apply कर रहे होते हैं, उसे ब्याजदर बिनको जादा देनी पड़ेगी, साथ एक important point ज तो जैसे अगर gift अगर हो जाता है, तो obviously इनके wife के नाम में paper हो जाएंगी, तो उसके बाद इनको loan लेने में दिकत नहीं आएगी, अब से पहली बात है, दूसरी बात है कि जब से बता है कि हाँ, अगर आप plot loan ले रहे हो, तो उस case में आपको थोड़ी सी problem होती है, आपके rate of ज्यादा नहीं होती है, अगर आप सिर्फ plot line होती हो, तो वो आपके bank लिए ज्यादा critical होता है, और उसमें banks ज्यादा aggressive होती है, तो अगर आप इस case में देखो, तो definitely इनको मिलना चाहिए, और जब भी, जो भी home loan लेने के लिए, जो required चीजें होती है, इनका income होना चाहिए, इनका जो record होना चाहिए, वो clean होना चाहिए, in terms of repayment, अगर उने पिछले कोई loan लिया है, तो यह सारी चीजें है, अगर इनकी सही हो, इनका पास सारे कागज हो, तो इनको loan मिलने में दिक्रपनी होनी चाहिए, ओके, को और एक्सपॉर्ट है, मासद पंकज उनसे भी राय ले आपके तरफ से क्या राय और साथी कौन से बैंक्स में अपरोश कर सकते हैं, नहीं, गिफ्ट करवा देते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आ जाती, एक बार टाइटल अगर उनके नाम पे हो गया, तो यह जानना जरूरी है, कि क्या उनकी wife भी earning है, या खुद ही earning है, और करते हैं, 32 से 35 के बीच में दोनों की एज है, क्योंकि एज पी एक प्रोफाइल के तौर पर देखा जाएगा, जो भी eligibility रहेगी, दोनों की income पे definitely रहेगी, अभी शेक, लेकिन कौन से बैंक से जहां पर यह अपरोच कर सकते हैं, और अगर गिफ्ट करवाते हैं, यानि किनकी और sales construction के लिए जैसे बताया गया कि बहुत बैंक अग्रेसिव नहीं होती है, तो HDFC, ICICI जैसे बैंक को approach कर सकते हैं, और amount चोटा सा है, तो easily मिल जाना चाहिए, कोई लिक्कत नहीं आनी चाहिए. तो मनोच, हमारे दोनों एक्सपर्ट की राय है कि आप प्लॉट है वो अपकी वाइफ के नापे ट्रांसपर करा सकते हैं, और साथी ICICI बैंक, HDFC बैंक जैसे कच बैंक से बड़े बैंक से जहां पर आप अप्रोच कर सकते हैं, और आपको इस प्लॉट पर लोल मिल जाएग फिलाल एक ब्रेक के लिए रुकेंगे, कुछ और सवाल हैं जो हम शामिल करेंगे, मारे साथ दोनों जानकर मौझदू रहेंगे, पंकज और साथी, अभिशेक दुवेदी, जल दौटेंगे एक छोटे से ब्रेक के बार वल्कम बाक आप देख रहें, मनी गुरू और आचाचा लोन्स पर हो रहे हैं, इसलिए लोन की मार्केट को जो खासत और से ट्रैक करते हैं, हमार साथ दो एक्सपर्ट से हैं, पंकज माल डे हमार साथ है, हेड फिनांशल प्लानिंग अपना पैसा डॉट कम और साथी, एक और उपिनिन रखने के लिए हमार साथ अभी शेख दुवेदी मौजूद है, बैकबाजार डॉट कॉम से, दोनों ये एक्सपर्ट से रहे लेते रहेंगे, कुछ सवालों को शामिल करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, हमार साथ अजए कुमार का सवाल मेल के जर्या है, नम कितनी मिल जाएगे इनको और कुछ एडिशनल चीजें हैं, क्या डॉक्मेंट्स लगेंगे इस पर देखेंगे, सबस्क्राइब कार की जो रेट्स होती हैं, वो निउ कारों से काफी ज़्यादा होती हैं, अगर आप रेट्स देखो तो अराउं 16-18% के रेंज में होती हैं, अगर आप new car का देखो तो वो approximately 10.5-12 के बीच में typically होती है, अगर आप mid-range car की बात करो तो, तो definitely इनको ज़्यादा interest देना पड़ेगा, यह पहली बात है, दूसरी बात है कि used car तोड़ा सा मुश्किल होता है, इसमें तोड़ा से डॉक्मेंट ज़्यादा होते हैं, क्यादि सबसे बात कि जो भी used car लेर हैं, इसका bank evaluation करेगी, और वो typically, किसी authorized dealer या फिर insurance agency है, वो इसका जो भी value निकालते हैं, उसका एक percentage तक ही इनको मिल सकता है, अब तो 90% भी देती हैं, लेकिन अगर आप देखो तो banks typically conservative रहती हैं, तो अगर आप देखो तो typically 16-70% तक ही जाती है, त तो यह है और definitely, you know, process थोड़ा से लंबा रहेगा compared to a new car, अगर interest rates की बात करें, तो पंकज, जैसे की अलड़ी भी अविशेग भी बता रहे हैं कि ब्यास से थोड़ी सी extra होगी और चुनाफ के टाइम पर prepayment, charges वगएरा का भी ध्यान रखना होगा, अगर अभी की बात करें, तो major banks कितने rates दे रहे हैं? ना सिर्फ आपकी rate of interest हाई रहेगी, बड़कि आपको EMI भी ज्यादा देना पड़ेगा अगर आप second hand car लेते हैं, तो ये चीद को ध्यान रखना पड़ेगा. लगबग 14-18% तक के कुछ इन फैक्ट फिलाल मौजूदा विकल्प हैं आपके सामने रखे गए हैं, Bank of India, Central Bank of India, ISJFC Bank, बड़क प्राइवेट और साथी सरकारी दोनों बैंक से कुछ options हैं, ICICF Bank और SBI जो सबसे बड़ा बैंक माना जाते हैं देशका, लगबग 16-17% तक का प्यासदर आपको भी देनी पड़ेगी second hand car में. कुछ documentation के अगर बात करें, पंकर्ष तो कुछ आप आड़ कर पाएंगे, कौन से documents देने होंगे? लोन में सबसे पहला document होता है, वो income proof होता है, आप लोन कैसे service करोगे, यह तो ITR होता है, दो-तिन साल के वो चलेंगे, और अगर आप accelerated है और form 16 है अगर आपके पास, तो यह जरूरी होता है, सबसे बड़ी बात यही होता है, कि आप service कैसे करोगे लोन को, उसी को main important चीज मान करना जाता है, eligibility के लिए, तो पहचान, पतिक अप्रूफ तो सांती, और तीन साल का ITR income tax returns भी आपको शोग करने पड़ेंगे, और लगबग 80-90% तक का, depending की valuation के आधार पर क्या value निकलती है, गारी की, जो Bima company टे करेगे, उसके आधार पर आपको लोन मिलेगा, हमार साथ एक मेरे पात अपना मकान है, लेकिन अपने चोटे मेठे के लिए, मकान लेना जाता हूं, मकान की cost क्या है लगबग? सार जैसे आपने बताया कि दो धाई साल में एप होंगे अभी फिलाल आपके ओपर कोई लोन है नई मेरा विस्टेश पर कोई लोन नहीं है ना मकान का लोन है ना कोई का कोई लोन नहीं है लोन के लिए आप मतब ऐसा मेन बॉर्वर अप्लाइ करना चाहरे हैं या को लेकिन जॉइंट लोन की कुछ आप सोच रहे हैं? जी मैं जानना चाहता हूं कि मैं जॉइंट ले सकता हूं या मैं अपना सेल्फी पूरा ले सकता हूं कोई लोन अब शेक जैसे नहोंने बताया खुद ये रिटार्मन के काफी करीब हैं बतला 58 इनकी उम्र है और कुछी समय में ताई साल के लगबग जबकि लोन की डूरेशन इससे लंबी होगी बैंक साधा कमफर्टिबल नहीं होते हैं अगर इनकी बैटे इनकी जगे लोन लें लें लेकिन उनकी सालरी स्ट्रक्शन ओने शेयर किया 2.2 लगबग उनकी अनुल इंकम हैं क्या ओप्शन्स इनके पास जी हैं बिलकु सही बो आपने जो भी अगर लून लिया है पास में अपने डिफॉल्ड दो हने किया है आपका सारे इनकम के range के प्रूफ्स हैं यह जुआ बता रहे हो तो इसार리 चाहरी न होंगी होगी साथ में यह भी देखते हैं कि अगर आपने लोन लिया है तो आपनी कितने टीनिर के लिए ल सब्सक्राइब करते हैं तो उस 2.5 एस के बाद इनकी एमाई कैसे बहर पाएंगे तो यह बैंक डेफिनिटली जाना चाहेगी और वहां पर शाहिए थोड़ी से मिश्किल हो सकती है पंकज, do you agree with what अभिशेक said क्योंकि जैसे इनोंने एज पताई है 30 मांस के बाद इनका रटायमेंट भी है बेटे की अगर बात करी थी नोंने बेटा यंग तो है लेकिन उनकी सालरी काफी कम है क्योंकि इनकी रिक्वार्मेंट ज्यादा है 50 लाग तक का फ्लाट है अगर प्ला एज के दर्मियान पूरा लोन भर दे तो अभी उनका तो धाई साल का पीरड़ी बचा है तो उनके केस में यह प्रब्लम आ रहा है कि एज काफी है ज्यादा तो लोन सर्विस नहीं कर सकते और बेटे की जो इंकम है वो काफी लो है तो 30-40 लाग का लोन तो नहीं बैटेगा अगर वो कोई आप्शन करे और अपने बड़े बेटे जिसकी इंकम अच्छी हो उसको भी को बोरोर के रूप में अगर एड़ करते हैं तो कुछ चांस बनता है अदर्वाइस इनके दोनों के केस में ऐसा लगता है कि मुश्किल है 40 लाग तक की लोन मिलना तो लोन एलिजिबिलिटी के अगर बात करें रजनी शोड़ा सा मुश्किल रहेगा जसे आपने खुद भी बताया था लोन जो सालरी स्ट्रक्चर है आपके बेटे का वो काफी कम है और रिक्वार्मेंट आपकी जादा है को बोरोर के तोर पर अगर कोई और बीटा है आप तो आप उसके साथ लोन लेने की सोच सकते हैं फिलाल हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रोकेंगे ठेकिन हमासा दोनों एक्स पर्शुरे हैं पंकर्च और साथिया विश्क दोनों से राय लेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद तो आप देख रहे हैं मनी गुरू लोन्स और आपके सवालों के जवाब देने के समासा दो एक्सपर्ट है पंकर्च माल रहे हैं हमासा अपना पैसा से और साथिया अभी शेक दुवेधी की भी हम राय ले रहे हैं बैंक बाजार को रेपेजिन कर रहे हैं आज के शोट में आखरी सेग्मेंट है इसलिए आखरी सवाल श जेनरल लेवल पर अगर बात करें पंकर्च पहले आपसे पूछूंगी कितने साल कम से कम नौकरी के बाद पीए पर लोन मिल सकता और कितना लोन मिल जाएगा प्रोविडेंट फंड जनरली हम ऐसा कहते हैं कि इसको रिटायर्मेंट के लिए यूज करना चाहिए नौर्मल केस में इसको विड्रोल के बारे में सोचना नहीं चाहिए मगर कुछ इमर्जनसी है तो यहां आपको यह है कि आप विड्रो कर सकते हैं जैसे आप मेरे बचों के मेरेज या एजुकेशन के लिए कर सकते हैं घर खरीदने के लिए कर सकते हैं घर कंस्रेक्शन करने के लिए कर सकते हैं या आप इलने सा जाती है तो उसके और हर एक चीज के लिए अलग अलग criteria से minimum विड्रो कर सकते हो वह आपका है कि आपका minimum फांच साल के पहले except illness आपको मिलना मिलता नहीं है और बाकी के सब केस में पांच साल के बाद मिलना सब्सक्राइब Clifford Lawrence का पूर्चि को अपना कीमती समय देने कले की आज की कारेक्राइब के लेकिन बुद्वार का करक्रम देखना ना भूले, हमारे साथ इंडस्ट्री की टॉप एक्सपर्ट्स चुडएंगे, इंशॉरंस में आम मेडिकलेम स्पेशल लेकर आ रहे हैं, अपने सारे दश्वों के लिए कल का मनिभू देखना ना भूलेगा, नमस्कार.